बागवट जी कहते हैं कि भगवान ने प्रकरती ने हमको जो बहुत सारी चमतकारी चीज़ें उपलब्द कराई हैं भगवान ने या प्रकरती ने उन में से एक चमतकारी चीज़ वो बोलते हैं गाये हैं गाये बागवट्टी जी कहते हैं कि भगवान ने और प्रकरती ने जितनी चमतकारी चीज़ें हमें उपलब्द कराई हैं उसमें से एक है गाए और गोमूत्र के बारे में वो बहुत बखान करते हैं बखान शब्द आप समझते हैं खूब प्रशंसा करना खूब प्रशंसा करना वो कहते हैं कि ये गाए का मूत्र अद्बुत है अद्बुत है मतलब वो ये कहते हैं कि वात पूरी तरह से खतम करने की शक्ति इसमें है कफ पूरी तरह से खतम करने की शक्ति इसमें है और पित, पित के रोगों को भी खतम करने की शक्ती है कुछ आयरोवेदिक आउशदियों के साथ वात और कफ को तो ये अकेला ही खतम कर देता है पित को खतम करने के लिए इसमें कुछ आउशदियां मिलानी पड़ती है लेकिन वो कहते हैं कि जीवन में तीन तरह के जो जितने रोग हैं वात पित कफ इनकी कुल संख्या मैंने आपको सबसे पहले दिन बोली थी 148 रोग हैं लगबग भारत में दुनिया की बात नहीं कर रहा हूं सिर्फ बारत तो भारत में वात पित कफ के कुल 148 रोग हैं बागवट्टी जी कहते हैं हर रोग को खतम करने की शक्ति अकेली अगर किसी एक वस्तू में है तो ये गोम उतर है मेथी का दाना वात को कम करेगा कफ को कम करेगा पित को खतम नहीं कर सकता पित को कई वार बढ़ा देता कई लोगों को ये महसूस होगा मेथी दाना खाएं तो जलन जादा होती है गैस बनती है मुह सूख जाता है तो आप समझ लो पित बढ़क गया आपका तो उन लोगों के लिए तकलीफ है लेकिन वो कहते हैं कि ये गोमूत्रे कैसी चीज है जो वात, पित, कफ तीनों को सम में लाने के लिए सबसे जादा मदद करता है अब ये तो उन्होंने लिख दिया साड़े तीन हजार साल पहले तो जरूर कुछ अब्जर्वेशन किये होंगे हमको इस पर भरोसा कम होता था जब ये बात मैंने पहली बार पढ़ी तो भरोसा कम होता था कि क्या अदुबुद चीज बता रहे हो वात, पित, कफ तीनों को एक साथ सम में ला सकता है थोड़ा सा मामूली हेर फेर करना पढ़ेगा पित्त के रोगियों के लिए बाकी के लिए तो कुछ नहीं करना तो फिर हम लोगों को जब शक हुआ कि शायद ये इतना असरकारी नहीं हो सकता तो गोवूत्र पर हम लोगों ने कुछ परिक्षन किये हमारा एक बहुत बड़ा समू है इस देश में तो उसमें बहुत तरह के लोग हैं वह ग्यानिक भी हैं, डॉक्टर भी हैं लोगयरा वगयरा तो कुछ वह ग्यानिक और डॉक्टरों ने मिलकर का करके देख लो भागबटी जी कह रहे हैं तो हो सकता है जरूर इसमें कुछ गंबीर बात हो करके देख तो जब करके देखना शुरू किया तो पिछले लगबग 5-6 वर्षों में गोमूत्र पर हजारों परिक्षन किये हजारों सबसे पहले तो उसका हमने केमिकल एनेलिसिस कराया कि आखिर गोमूत्र है क्या तो सबसे ज़्यादा उसमें पानी है पानी के अलावा क्या है तो पता चला पानी के अलावा उसमें कैलशियम है तो पता चला पानी के अलावा उसमें सलफर है पानी के अलावा उसमें आईरन है पानी के अलावा उसमें ऐसे जीवन के 18 सुक्ष्म पोशक तत्व है जो शरीर को बहुत ही उप्योगी है पानी तो है यह वो मूत्र में आपके भी मूत्र में पानी है लेकिन पानी के अलावा उसमें बहुत कुछ ऐसा है जो आपके मूत्र में नहीं है मनुश्य मूत्र में नहीं है केलशियम है आइरन है, सिलीकॉन है बोरोन है F.E. है, मेगनीज है, मेगनीशियम है ऐसे 18 सुक्षुम पोशक्तत अब मैं आपको पहले दिन की बात याद करा रहा हूँ ये 18 सुक्षुम पोशक्तत तो एक साथ अगर किसी चीज में है तो मिट्टी में है मिट्टी, खेत की मिट्टी और दूसरी अगर किसी चीज में एक साथ है तो गाए के मूत्र में दूसरी कोई भी चीज में अगर है तो गाए के मूत्र में पहली चीज जिसमें है मिट्टी और दूसरी कोई चीज तो गोमूत्र तो गोमूत्र का प्रयोग आप जरूर कर सकते ये जो संपूर्ण घटक वाली एक पएपदार्थ है या द्रव्य पदार्थ है इसके बारे में वो कहते हैं कि ये बहुत अच्छा है चमत कारिक है तो हम गो लगा के करके देख लो तो इसका पहले हम लोगों ने केमिकल एनलिसिस कराया एक लेबोरेटरी में गाय का मूतर डिब्बे में भरके दिया शीशी में भरके कि जरा देखो इसमें क्या है तो छे महीने के बाद लगबग आठ महीने के बाद लखनव एक शहर है भारत का जिसका बड़ा नाम है बड़ा जिकर है उत्तर प्रदेश की राजदानी है वहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रयोगशाला है उसका नाम भी बता दूँ ताकि आप चाहें तो उनसे कन्फर्म कर ले प्रयोगशाला का नाम है CDRI Central Drug Research Institute भारत में दवाओं पर औशदियों पर काम करने वाली यह सबसे बड़ी संस्था है तो इनके यहां सबसे पहला टेस्टिंग हुआ शीशी में भरा गोमूतर हमने दिया और तीन चार तरह के गोमूतर दिये एक तो वो जर्सी गाए होती है ना जर्सी गाए विदेशी गाए उसका भी दिया होलिस्टियन, फ्रीजियन, जाती की गाय का दिया और जो भारत की गाय है, देशी गाय अपनी, उसका दिया तो वेग्यानिकों ने छे से आठ महीना लगाया फिर रिपोर्ट आई, रिपोर्ट के बाद पता चला कि शरीर की बीमारियों को खतम करने के लिए जितने घटक चाहिए, वो सब गोमूत्र में हैं, सब के सब सब के सब, अब जैसे, मैं आपको नाम लेके कहूँ आपको तवचा का कोई भी रोग हो गया, कोई भी रोग हो गया तवचा का, तो इसका मानिया आपके शरीर में एक घटक कम हुआ घटकों की कमी से ही रोग होते हैं, वो घटक का नाम है सल्फर एक केमिकल कम होता है, जिसका नाम है सल्फर जिनको भी स्किन डिसीज होंगी, उनके शरीर में सल्फर कम हो जाएगा ये है बात, अब गाये के मूत्र में भरपूर मात्रा में हैं सल्फर बरपूर तो हम लोगों ने क्या किया कि ये तवचारोग वालों को एकठा करके सलफर चाहिए तो सलफर हम चाहें तो होमियोपेथी में दे सकते थे उनको सलफर चाहें तो आयरुवेद में भी दिया जा सकता था हमने ना होमियोपेथी में दिया ना आयरुवेद में दिया, उनको का भई गोमूत्र में सलफर है और आपको सलफर की जरूरत है, तो आप पी के देख लो, तो उनमेंसे कुछ ने पिया, कुछ ने नहीं पिया कुछ को लगा के कैसे पिया है इसमें बगेरा बगेरा बहुत सारी तकलीफ है, वो एक आदमी तो मुझे कहता था, राजी भाई इतनी बास आती है, कैसे पी सकता हूँ, और वो रोज एक बोतल दारु पी लेता था गोमूत्र पीने में उसको बास आती थी, तो मैं उसको समझाता था, भाईया, दारु की जो बास है उससे अच्छी तो ये है, लेकिन वो माना ने, खेर, जिन लोगों ने पी लिया, हमने देखा, कि सवा महिने से ही उनके तवचा का रंग बदलना, और उनका जो रोग है, वो बदलना शुरू हुआ तीसरे महिने तक आते आते संपूर रोग थे, और क्या क्या रोग ठीक हुए, सोराइसिस ठीक हुआ, जो कभी ठीक नहीं होता, आप जानते एलोपेथी वाले तो कहते हैं, सोराइसिस ठीक ही नहीं होता, सोराइसिस के बारे मों वो कहते हैं, कि आदमी मरे तो ठीक होता है, ये भाशा है डॉक्टरों की, तो वो सुराइसिस ठीक हुआ, एक्जीमा तो इतने आसानी से ठीक हुआ, कि बहुत ही आसा, खुजली, खाज, दाद, सब तरह के तवचारों ठीक हुए, तो बात समझ में आई, कि बागवट्टी जी सही कहते हैं, फिर हमने इसका एक्सपरिमेंट गुटने दुखने वालों पे किया, गुटने दुखते हैं, कमर दुखते हैं, कंदा दुखता हैं, और देखा कि रिजल्ट बिलकुल सही है, पंदरे से बीस दिन में ही असर है, फिर हमने इसका प्रयोक कफ वालों पे किया, खासी है, सर्दी है, जुकाम है, बीस-बीस साल की खासी ह अब आप जानते हैं 20-25 साल की खांसी तो दमाई हो जाती है या तो टीवी में बदल जाती है तो उसमें देखा तो इतना तीवर असर है इसका कि अगर आप च्यूबर कुलोसिस के किसी भी पेशेंट को सरकार का इलाज करा हैं आप खुद कर लेंगे एक्सपरिमेंट मैं तो 20 योँ बार कर चुका सरकार का इलाज आप जानते हैं एक गोलियां डॉट्स की गोलियां टीवी के मरीजों को देते हैं और कहते हम फरी में बांट रहें तो एक आदमी को आप बोलो के डॉट्स खाए और इलाज कराए और दूसरा ऐसा ही आदमी पैरलल ले लो जिसको टीवी है अस्थमा है दमाज उसको को नहीं तुम सिर्फ गोमूत्र पियो और कुछ मत करो फ्रेश गोमूत्र माने फ्रेश जो उता जा तो आप देखेंगे कि वो डॉट्स की गोली खाने वाले को चार महिने से छे महिने लगेंगे और ये गोमूत्र पिने वाले को सवा महिने से दो महिना ही लगेगा और ठीक होगा और ये एक बार ठीक हुआ गोमूत्र पिके इसको दुबारा टीवी नहीं आएगी क्योंकि गोमूत्र बीमारी ही ठीक नहीं करता प्रतिरोधक शक्ति इतनी बढ़ा देता है कि वो बीमारी भविश्य में दुबारा ना आए तो समझ में आया कि बाग भुट जी तो कुछ गलत नहीं बोल गए सही फिर हमने और एक एक्सपरिमेंट किये कि जिनको डॉट्स दी जा रही है ऐसे कुछ मरीज एम्स में हमने चिन्नित किये ज़्यादा एक्सपरिमेंट हमने एम्स के डॉक्टरों की मदद से किये तो All India Institute के कुछ मरीज जिनको डॉट्स दी जा रही है नियमित रूप से टीवी के लिए वो आते हैं उनको शीशी में भर-भर के ये दे दिया और ये नहीं कहा कि ये गोमूत रहे क्योंकि कहो तो खाएं नहीं और पीएं नहीं उनको कहा ये बहुत अच्छा सीरफ है आप इसको पीते रहो अब वो आते थे शिकायत करते थे कि ये कैसा सीरफ है इसमें कुछ बास सी आती है दूसरे सीरफ तो मीचे मीचे लगते हैं कि भाई ये सीरफ दूसरे तरह का है तो उनको बताएं तो पीएं नहीं और हमारा एक्सपरिमेंट हो नहीं तो हमें तो करना था तो उनको बताया गया तो ये हमने देखा कि डॉट्स का जो काम करने का है डॉट्स मने उसके जो माइक्रो न्यूट्रेंट्स उसके घटक जो शरीर पर काम हो रहे हैं गोमूत्र पीते ही उनके काम करने की शक्ती 20 गुने से 40 गुनी बढ़ गई डॉट्स तो काम करी रही है लेकिन गोमूत्र के साथ जब डॉट्स दी गई तो वही उनकी बीमारी जो 6 महिने में खतम होने वाली थी वो 2 सवा 2 महिने में संपूर जड़ से ठीक हो गई फिर जब वो ठीक हो गए तब उनको हमने बताया कि भाईया वो शीशी में भरके जो दिया था वो गोमूत्र था तो तुरंत नाक चड़ गई हो ठीक हो गए कहते हैं जी आपने तो बहुत अच्छा कर दिया हमको हमारी संभावना नहीं थी कि हम जिन्दा भी बचेंगे 48 रोगों तक पहुँचे हैं आज 48 डिसीज हैं 48 रोग हैं वाद के कफ के पित के तीनों के जड़ से खतम होते हैं अभी जो लेटेस्ट हम काम कर रहे हैं आज की तारीक में जब मैं आपसे कह रहा हूँ इस समय ज़्यादा काम हो रहा है कैंसर पे कि गोमूत्र का कैंसर पे देखो क्या होता है तो गले का कैंसर आहर नली का कैंसर और पेट का इन तीन कैंसरों पर सबसे अच्छे परिणाम गोमूत्र के तीनों कैंसर पे बागी जो रक्त का कैंसर है उसमें परिणाम अभी उतने अच्छे नहीं है तो बागवट जी के जो permutation और combinations है मतलब कि गो मूत्र में ये मिलाओ और ये मिलाओ और इतनी मात्रा में मिलाओ और इतनी वो करके देख रहे हैं और वो करके देखने के लिए एक बड़ा hospital बन रहा है इस देश में आप कभी भी वहाँ जा सकते हैं 11 फरवरी से काम करना शुरू कर देगा वलसाड में बन रहा है वलसाड वलसाड आपने सुना गुजरात में तो वलसाड के कुछ जैन समाज के लोग इकठे हुए उन्होंने दिल दिखाया और दान दे दिया जितना चाहिए था मने hospital बनाने के लिए आप जानते हैं आसान नहीं है और cancer hospital के लिए तो थोड़ा मुश्किल है तो उन्होंने भरपूर दान दे दिया जगे भी दे दी तो hospital बनके तयार हो गया 11 फरवरी से काम शुरू हो जाएगा जो वेग्याने गोमूतर पर काम कर रहे थे पिछले 6-7 साल से वो सब इकठे होके वलसाड में बैठेंगे और सिर्फ cancer पे काम करेंगे क्योंकि बाकी काम तो करके देख चुके हैं वो सब में अच्छा है हर बीमारी में काम आ रहा है cancer में करेंगे और हर तरह के cancer में करेंगे गरबाशे के cancer में करेंगे रर्ट cancer में करेंगे brain tumor जो cancer में convert होता है उसमें करेंगे और शायद हमें लगता है एक देड़ साल के बाद मैं दुबारा आपको मिलूँगा तो इस पर बहुत विस्तार से बात करूँगा कि कैंसर में क्या रिजल्ट है तीन तरह के कैंसर के रिजल्ट तो अभी बता सकता हूँ गले का, आहरनली का और पेट का ये तो बहुत अच्छे से ठीक हो रहा है लेकिन बाकी कैंसर में भी इसका कोई असर है आपने कैंसर के बारे में जितना कुछ सुना है उसमें से एक बात मैं कहूँ कि आधुनिक विग्यान ये कहता है कि शरीर को कैंसर तभी होता है जब शरीर में एक कैमिकल कम होता है उस कैमिकल का नाम है करक्यूमिन ये आज के विग्यानिकों ने रिसर्च करके निकाला है करक्यूमिन नाम का एक कैमिकल है ये कम है तो जरूर तो खतम होगा आदमी कैंसर आएगा और खतम होगा और इस chemical की कमी से जो कोशिकाएं होती है वो uncontrolled होती है उनके उपर control नहीं रहता तो ये एक दूसरे के साथ मिलकर एक जूत जैसा बना लेती है वो tumor हो जाता पिर tumor बाद में blast होता और फिर वो malignant होता है पहले benign फिर malignant और फिर अंत में कहते है जी death ही है और कुछ है नहीं उसम सारे वैग्यानिक इसमें लगे हो अब सहयोग की बात देखिए कि जिस curcumin की बात आज के वैग्यानिक कर रहे है वो curcumin भरपूर मात्रा में गोमूत्र में है भरपूर मात्रा में और एकदम digestible form में है digestible माने तुरंद पियो और असर करे ऐसा देर नहीं लगे ये कुछ ऐस सायोग है प्रकरती का वैग्यानिक कह रहे हैं कि ये तत्तु कम होता है तब ही कैंसर होता है अब यहीं तत्तु गाय के मूत्र में हैं तो हजारों साल पहले बागवट की कही हुई बात अब सिद्ध हो जाएगी साल भर में तो सम्मान लेंगे अब तक जितने रिसर्चिस हुए हैं गो मूत्र पर इन पर भारत सरकार के सामने रिपोर्ट्स पेश की गई बारत सरकार की जानते हैं एक काउंसिल है जिसका नाम है MCI Medical Council of India इनके पास सब कुछ जाता है सबसे पहले था सब गया तो MCI वालों ने नाक चड़ही बहुत यह क्या आप ले आए गो मूत्र ऐसा बात करते हैं यह क्या ले आए गो मूत्र मने उनको लगता है कि यह तो बेकार की चीज़ अर उनका कुतर्क क्या है वो जहरा देखो कुतर्क तर्क है तो चलो अच्छ आ है हम ँँसे समबाद कर सकते हैं समझाएं कुतर्क करतें केतें जी ये गोमूतर इतना ही अच्छा होता तो गाय छोड़ती क्यों इसको शरीर से जब हमारा जगड़ा हुआ ना MCI वालों से आधनिक डॉक्टरों से और उन्होंने ये कुतर करना शुरू किया क्या फालतू बात करतें गोमूतर इसमें कुछ है क्या मैंने का भईया बहुत कुछ है नहीं तो कोई मूर्ख नहीं था जो साड़े तीन हजार साल पहले इसको ल दवाएं गोमूतर में बनाते हैं आपको नहीं बताते ही अलग बात है क्योंकि हर वैद मुझे यही कहता है बता दो तो नाक चड़ जाती है सबकी नाक चड़े तो थोड़ा रजिस्टेंस आता फिर दवा का असर कम हो जाता तो बिना बताए देते रहते तो हमको कॉन्वि करती थी। वो कभी स्कूल में नहीं गई कॉलेज में नहीं गई लेकिन ग्यान बहुत था इसको हमारे देश में ऐसा ही है जो स्कूल कॉलेज में नहीं गई वो सब ग्यानी है ये मेरा पंद्रे साल का सो प्रतिशत तजुर्वे का हिस्सा है इसमें कोई कमी नहीं है जो स्कूल नहीं गए, कॉलेज नहीं गए बहुत ग्यानी है उनके पास नॉलेज बहुत है फंक्शनल नॉलेज जिसको हम कहते हैं अपरेटिव और फंक्शनल नॉलेज उनको जबरजस्त है और वो इतनी ग्यान की बातें कई बार कर जाते हैं कि हमारा सिर घूम जाता है एक बार मैं आपको ये छेपक हैं लेकिन मैं जोड़ देता हूँ मैं एक बार पटना रेलवे स्टेशन पर उतरा बहुत बार जाता रहता हूँ गूमता रहता हूँ तो रात के ढ़ाई बजे थे अब ट्रेंस उतर गया सामन थोड़ा जादा था मेरे पास एक ही सामन है किताब है मेरे कपड़े तो दोई तीन है बस किताब है तो उठाए गठर अब कैसे उठाएं तो कुली चाहिए भई तो ढूनना शुरू किया तो एक ही कुली दिखाई दिया मैंने का भाई जरा ले चलो बाहर तक उसने का साम थोड़ी देर रुख जाओ मेरा कुछ जगड़ा है किस से जगड़ा है तो मेरी पत्नी से जगड़ा हो रहा है थोड़ी देर रुख जाओ फिर मैं ले जाओंगा तो मैं खड़ा हो गया दोनों की बात सुनने लगा पती और पत्नी बात कर रहे थे उसकी पत्नी कहीं गाओं से आई हुई थी कोई मामला था मुझे जादा उनकी भाषा समझ में नहीं आ रही थी क्योंकि वो जो है न इस्थानिय भाषा बोलते और मैं थोड़ा मूर खाद्मी हूँ मुझको कम समस्ती तो मैं सुन जरूर रहा था जगड़ा चल रहा था अंत में कुछ फैसला हुआ और फैसला हुआ फिर उसने का चलो अब आपका सामन लेता हूँ तो मैंने जिग्या साज़ पूछ लिया भई बात क्या थी तो उसने का कुछ नहीं मैंने का बता दो भाई उसने का मेरे घर की बात है आपको क्या बता हूँ तो फिर भी मैंने का बता दो तो उसने का बात इतनी सी थी कि मेरी पत्नी कुछ कह रही थी मैं मान नहीं रहा था फिर मैंने का क्या हुआ उसने का अब मैंने मान लिया मैंने का क्यों मान लिया अब देखो उसने जो आगे बोला तो मैं तो दंग रह गया मुझे लगा कि मैं इसके पाउं छोलूं, ये इतना महानादमी है, कुली है, वो कहता है, जी इस्तरी जो होती है ना इस्तरी, वो खूंटा होती है, खूंटा, खूंटा समझते हैं? हिंदी का शब्द है, खूंटा, खूंटा, जिससे हम गाय बानते हैं, बैल बानते हैं, वो कहीं युनिवर्सिटी में गया नहीं? कोई डिग्री इसके पास है नहीं? इतने घ्ञान की बात इसने कैसे कहीई? मैं पूछा तुम कहां रहते हो? तो उसने बताँ है, वहां रहता हूं कंकडबा कोई जगे बताई ती, वहां रहता हूं छोपडी मेरे तो वो अलग बात है तुम्हारे मित्र यार कौन है तो उसने का मेरे ही जैसे हैं कोई कुली है कोई पत्थर तोड़ता है कोई कुछ करता है हम सब रात को बैठते हैं और यही चर्चाहें करते है मैंने का बड़े ग्यान की बात है यह तो कोई philosopher इस बात को पाने में दस साल लगाएगा double PhD करना पढ़ जाएगा उसको triple PhD और उसको साधर तो मेरा ये मानना है कि ये बिना पढ़े लिखे लोग बहुत ग्यानी है ये अंजाने में कई बार ऐसी बातें करते हैं या ग्यान के काम करते हैं जो जान कर करें तो सबका गोरव और सम्मान इतना ही हो जितना हमारा आपका है तो बागवटर जी ने कह दिया उसके बाद बहुत सारे वैद्यों ने अंजाने में ये किया कि बागवटर जी कह गए इसलिए गोमूतर में घिसके दो हरडे है ना गोमूतर में घिसके दो तो ठीक है, हम निकालके देंगे आपको, तो उनका एक ही कुदर था जी मूतर इतना अच्छा औता तो गाए क्यों छोड़ती इसको, आपका मूतर अगर इतना अच्छा होटा तो आप क्यों छोड़ते इसको, फिर बाद में मुझे दादी की बात याद आई, कि दादी ये कह क्योंकि गाय बोलना वो कहती थी अपमान है उसका तो गो माता है अब माता जो होती है हर जरूरी चीज बच्चे के लिए छोड़ती है यह आप सब जानते हैं बच्चा उत्पन हुआ तो उसको सबसे ज़्यादा जरूरी है दूद तो मा दूद छोड़ना शुरू कर देती है बच्चे होने के पहले तक नहीं है वो बच्चा होने के बाद ही है तो माता के बारे में यह कहा जाता है मा की परिभाशा इस देश में है कि हर जरूरी चीज जो उसके बच्चे को चाहिए वो छोड़ती है तो मुझे लगा गाय भी माता है तो यह बहुत जरूरी चीज है हमारे लिए मूत्र तो ये हमारे लिए शायद छोड़ती है हम मूर्ख हैं कि उसको एकठा नहीं करते बेकार जानने देते हैं तो वेग्यानिकों को मैंने का हमारे यां तो ये कहा जाता है कि ये गाए नहीं है माता है तो माह कुछ जरूरी चीज हमारे लिए छोड़ती है तो शायद ये जरूरी हो तो उनका अच्छा ठीक है अब आप बहुत जोर दे रहे हो और हमने कई तरह का प्रेशर डलवाया था उनके उपर तो चलो करके देख लेते हैं फिर MLS के और MCI के वेगानिकों ने काम किया और काम करने के बाद आठ महिने के बाद बात आपकी बिल्कुल सही है ये गोऻमूतर हमारे लिए ही गाये छोड़ती है हमारे लिए ही छोड़ती है हमको 20 यों बिमारिया हैं जो इससे ठीक होती है तो आप अपने जीवन में गाय के प्रती देखने का थोड़ा नजरिया बदल दो अब तक आप गाय को दूद के लिए देखते थे अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ मूत्र के लिए देखो दूद तो बोनस है मूत्र उसकी जिन्दगी के आखरी दिन तक मिलने वाली ओशदी है दूद तो थोड़े दिन मिलेगा आप जानती है गाय थोड़े दिन दूद देती है जैसे मा थोड़े दिन दूद दे सकती है वैसे गाय भी थोड़े दिन दे सकती है हमेशा नहीं दे सकती, थोड़े दिन के बाद दूद बंद हो जाता है, लेकिन मूत्र जीवन के आखरी दिन तक देती है, और उस मूत्र से हमने करके देख लिया, वैग्यानिकों ने मान लिया, कि 48 बीमारियां तो जड़ से ठीक हो जाती है, ये बीमारियां क्या-क्या है, फ बोलेंगे इसको लेना कैसे चाहिए, बागवट जी ने इसका तरीका ये बताया है, कि गोमूत्र लेना हो तो उसका सबसे अच्छा समय है, सबेरे का समय बताया है, अच्छा है, सबेरे गोमूत्र लेना चाहिए, कितना लेना चाहिए, तो ये मात्रा बागवट जी बोल कर गए कि जो बहुत ज़्यादा बीमार हैं, बहुत बीमार हैं, उनको एक दिन में 100 ग्राम, 100 ग्राम नहीं कहा है, लेकिन जो मात्रा दी है, वो ग्राम के बरावर है, और 100 ग्राम बोल रहा हूं ताकि समझ में आएगे, नहीं तो उनकी मात्रा बोल दी तो समझ में नहीं आएग तो उसका पाव कप मान लो ये बीमार, बहुत बीमार बहुत बीमार लोगों के लिए और वो कहते हैं कि इसको आदा आदा करके लो तो और अच्छा है तो आदा एक बार ले लिया, आदा दूसरी बार ले लिया और जिस समय लें पेट खाली रहे तो नाश्टे के पहले अब पेट खाली दो समय रहता है दिन में एक तो सुबह सुबह और दूसरा जब भोजन के बाद आप चार घंटे निकल जाए ना तो पेट लगबग खाली हो जाता है तो शाम को ले सकते हैं बीमार लोगों और जो बीमार कम है या स्वस्थ हैं निरोगी हैं और लेना चाहते हैं उनको एक ही बार तो पचास मिली लीटर की मातरा उन्होंने बताई है उसके लिए स्वस्थ कम बीमार पचास मिली लीटर पचास मिली लीटर मने एक कप का तिहाई हिस्सा वन थर्ड तो ये आप ले सकते हैं अब जिस गाय का मूत्र आप ले रहे हैं उसके बारे में एक छोटी जानकारी उन्होंने जोड़ी उसमें वो ये कहते हैं सूत्र में कि गाय जो मूत्र पीने लायक माने औशदी के रूप में देती है वो गाय को पैदल चलना बहुत आवश्चक है माने वो चले दिन में घूमे टहले बांधी हुई गाय जिसको आप चलने ही मत दो घर में ही बंधी रहे उसके मूत्र के बारे में बागबर्टी जी कहते हैं कि वो उपयोगी नहीं है उपयोगी नहीं अब हमने क्या देखा कि ये जो जर्सी गाय है ना जर्सी हुलिस्टियन, फ्रीजियन ये बंधी हुई गाय है आप इसको छोड़ भी दो तो जाती नहीं है बद्द से बैट जाती है खड़ा करो फिर बैट जाईगी फिर खड़ा करो फिर खड़ी भी नहीं होती ज्यादा देर बैठी रहेगी चलना तो उसके लिए इतना भारी है कि जब वो चलेगी तो ऐसी कराह निकलती है उसके मुह से तो ये बंधी हुई गाय है बागवटी जी कहते हैं बंधी हुई गाय का मूत्र अच्छा नहीं है तो फिर मुझे बचपन की एक बात याद आई मेरी दादी माने कहा कि गाय के शरीर मेर 33 करोड देवता है अब बात सुन ली बैठ गई मन में एक्स्प्लेनेशन में पूछता था अपने आप से कि ये कैसे हो सकता 33 करोड देवता 33 करोड देवता तो हमारे यहाँ एक शब्द है कोटी का एक रत होता है करोड और कोटी का एक रत होता है प्रकार संस्कृत शब्द है कोटी का एक रत है करोड 10 करोड 20 करोड 50 करोड जो गिंती में आप गिन कोटी का दूसरा अर्थ है प्रकार तो शायद यहाँ पर जो अर्थ है वो प्रकार वाला है 33 करोड नहीं क्योंकि जिस समय बागवटी जी न लिखा था उस समय हिंदुस्तान की आबादी 20 करोड से कम रही होगी तो 33 करोड देवता कैसे हो सकते हैं जब कुल मनुष्यों की संक्या इतनी कम है तो शायद वो प्रकार वाला है और आजकल बहुत लोग खिली उड़ाते हैं न हिंदु धरम की ये ईसाई लोग और मुसल्मान लोग जो खिली उड़ाते हैं वो इसी पर आ जाते हैं क्या बात करते हो 33 करोड देवता हैं तुमारे हैं हमारे हैं तो एक ही देवता है और देवता तो एक ही होता है तो वो शाइँ तेटीस प्रकार के देवता है, ऐसा है. अब मैंने एक बार पुराने शास्त्रों से गाए का एक चितर निकला हुआ देखा, तो देवताओं का बना हुआ था, कि गाए के शरीर में कौन कहा है? जैसे गाए के मुतर में धन्वंतरी देवता है, गाए के गोबर में लक्षमी जी का निवास है एक संस्कृत सूत्र है गोमय वसति लक्षमी गाय के गोवर में लक्षमी है गोमूत्र में धन्वंतरी है गाय के गले में शंकर जी है ऐसे ऐसे करके है अब मैंने का करके देखो भाई हैं तो करके देख लो तो पहली बात तो समझ में तुरन तागी कि गोब मूत्र से इतने रोग ठीक हो रहे हैं और धन्वंतरी तो आरोग्य के लिए ही उत्पन हुए थे तो मूत्र में धन्वंतरी तो है पक्का गोबर में लक्ष्मी है क्या तो हम लोग 6-7 साल से ये प्रयोग कर रहे हैं और अब जाके हम ये कह सकते हैं कि सच में महा लक्ष्मी है गोबर में लक्ष्मी नहीं महा लक्ष्मी क्योंकि हमने गोबर का उप्योग किया खेतों मैं YouTube-Nap बन करा दिया भारत में हमारा चो अभियान हे Mormon हुडू स्वराज अब्राज अव्यान आजध आज़्धि बचाव अंदू जब जरूरत पढ़े गाय का गोबर डाता और उनकी खेती पहले से इतनी अच्छी है कि उत्पादन उनका दो से तीन गुना बढ़ गया। जब जरूरत पढ़े गाय करते थे तो यूरिया डियेपी से आता था मुश्किल से 15-17 कुंटल धान चावल उसमें भी कम होता था अब हम धान करते हैं तो 30 कुंटल तक आता है उसी गोबर से बाजरे में किया मक्य में किया गन्य में तो इतना अद्बुत परिणाम है कि यूर गोबर से रिकवरी 14-15 परसेंट है और जो गोबर से गन्ना करें और उसका गुड़ बनाएं रस से गुड़ बनाएं तो वो गुड़ का अंतर राश्री बजार में भाव 70 रुपई किलो है और आप 15 रुपई किलो खरीदने में परिशान है क्योंकि इंटरनेशनल गोबर का गन्ना और उसका रस और गुड़ मिलता नहीं किसी देश में भारत में ही संभव है क्योंकि देशी गाए ही बारत में और किसी के पास देशी गाए है नहीं तो गोबर में लक्षमी है क्योंकि आप उत्पादन बढ़ाएंगे बाजार में बेचेंगे लक्षमी आ तक आये हैं कि गाय के गोबर में से गैस निकलती है ये गैस से आप अपने घर का चूला तो जलाई सकते हैं ये तो पुरानी बात है अभी आज की बात जो है वो ये कि गाय के गोबर से निकली हुई गैस से गाड़ी चला सकते हैं गाड़ी माने टाटा सूमो टाटा इंडिका टाटा सियरा, टाटा की वो सफारी ये सब चलती है, बहुत आराम से चलती है गोबर गैस है न, उसको सिलिंडर में भरो और वो सिलिंडर गाड़ी में लगा दो तो बिना इंजन बदले और कोई तकलिफ किये वो ही गाड़ी दोडती है दिल्ली में IIT है, कभी भी आप वहाँ चले जाएए, IIT केंपस की सब गाड़ियां गोबर गैस से ही चलती है और इस आधार पर सुप्रीम कोट में एक केस का भी फैसला हुआ है हमारे देश का अदालत अब तक ये कहती थी कि गाये दूद न थे तो बेकार है काट दो अब सुप्रीम कोट ने अपना फैसला बदल दिया, वो कहते हैं ये दूद नहीं दे तो भी उतनी ही उप्रियोगी है क्योंकि गोबर दे रही है और मूत्र दे रहे है कोट ने अपना जज्जमेंट बदला, ये भारत के इतिहास में पहली बार हुआ सुप्रीम कोट ने अपना पुराना जज्जमेंट बदला, ये एक्सपरिमेंट होने के बाद अब थोड़े दिन में हमारी तो एक योजना है, आप अगर मदद करेंगे तो हम जरूर करेंगे इस योजना को गाओं गाओं जहां भी गाय है, वहाँ गोबर है गोबर है तो हम क्या करने वाले हैं, गोबर गैस प्लांट छोटे छोटे हर जगे गैस निकालो और सिलिंडर में भरो कंप्रशर की मदद से आप जानते हैं कोई भी गैस सिलिंडर में भरी जा सकती है तो कमप्रेशर की मदद से गैस सिलिंडर में भरो और सिलिंडर खुद भी इस्तेमाल करो दूसरों को भी दो ये LPG का चक्कर खतम करो क्योंकि ये LPG आयातित है माने इंपोर्टेड है दूसरे देश के सामने हम भिकारी बनके खड़े हैं जी दे दो इरान से मांग रहे हैं इराक से मांग रहे हैं इरान आँखे दिखा रहा है नहीं देते देंगे तो इस की मत पे देंगे गरज है तो ले लो नहीं तो मत लो तो हमारी सरकार भीगी बिल्ली बनी हुई उनके सामने रेरी आती है गेगे आती है ये चक्कर अभी खतम करना हमको तो डीजल पेट्रोल ही खतम करना इस देश में जरूरत ही नहीं डीजल पेट्रोल जब तक गाय जीवित है उसका गोबर है गोबर से गैस है गैस से सब चलेगा आपकी बिजली भी बना लो गाड़ियां भी चला लो रसोई गैस गैस भी जला लो घर के सब काम गोबर गैस से हो सकते हैं और गोबर गैस की बनाई हुई रोटी का स्वाद आपके LPG की रोटी के स्वाद से कई गुना अच्छा है करके देख लीज़ा है तो हमारी भविश की योजना है कि हम इस अभियान में आगे ये करने जा रहे हैं गा हिंदुस्तान को डीजल पेट्रोल एक बूंद खर्च करने की जरूरत नहीं गाय से ही देश चलेगा तो समझ में आएगा कि इसमें महालक्षमी हैं गाय के गोबर में लक्षमी नहीं महालक्षमी भारत में सत्रे करोड गाय है इसकी डबल चाहिए 34 करोड में ये हो जाएग हमने जो हिसाब मिकाला है एक गाय का गोबर एक दिन में 10 किलो अभी 17 करोड गाय है तो एक दिन का उनका गोबर है 170 करोड किलो लेकिन सारे देश के डीजल की खर्चा और पेट्रोल का खर्चा और LPG का खर्चा ये पूरा अगर हम कवर करना चाहें तो गाय चाहिए 34 करोड ह जब कटना बंद हो आप अगर इसका संरक्षन करें गाय का कटना इसका बंद करा दें तो गाय की संख्या अपने आप 34 करोड हो जाएगी क्योंकि भारत की जो गाय है देशी गाय वो 20 साल जीवित रहती है और 20 साल में कम से कम सत्रे बार मां बन सकती है वो भारत की गाय और जो जर्सी है ना इसकी उमर ही नहीं है ये जादा से जादा आट से नौ साल जीवित रहती है और आट से नौ साल में पांच-छे बारी मां बनती है और भारत की जो देशी गाय है इसके बारे में बागवट कहते हैं कि इससे जैसी कोई दूसरी चीज भगवान ने नहीं बन और देशी गाय का बच्छडा ही बैल बनता है, ये जरसी वाला नहीं बनता, क्योंकि देशी गाय के शरीर पर कंधा है, तो कंधा चाहिए ना बच्छडे को बैल बनने के लिए, तो वो तब ही संभव है, इसलिए देशी गाय का संरक्षण करना बहुत जरूरी है, आप बोले तो ये सनरक्षित हो, शायद इसलिए हमारे बुजगों ने का गाये की सेवा करो तो मोक्ष मिलेगा, 33 प्रकार के देवता खुश रहेंगे, और मैंने करके देखा ये, देशी गाये आप घर में रखो, उसकी सेवा करो, सबेरे सबेरे सोके उठो, बस गाये को देखो, कुछ म करो, बैठ जाओ, देखो उसको सामें, और आपके शरीर में इतनी खुशी और आनंद पैदा होगा, उसका चेहरा देखने मातर से, करके देख लो इसको, मैं अभी एक एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ, डिप्रेशन के कुछ मरीजों को मैंने एकठा किया है, एक गोशाला में एक गोशाला में डिप्रेशन के मरीजों को एकठा किया है, कोई दवा नहीं देते, वो कहते हैं जी गाए के सामने बैठो बस और देखो, उसको देखो, उसकी आँखें देखो, आँखो में जितनी सुन्दरता है, देशी गाए की, कहीं नहीं मिले गया, और जो आप गाए पहचान सकते हैं, भारत में एक गाए है, किलारी गाए कहते हैं उसको, किलारी गाए, एकदम गुलाबी आँखें, सुर्ख गुलाबी आँखें, उसकी आँखें देख लिया आपने, तो डिप्रेशन और अवसाद आपका खतम हो जाए, इतना आनंद मिलता है, गाए को दे अपने देश में, उसकी आँखें देखने मात्र से खुशी पैदा होती है, और उसी गाए के साथ एक भैस को देख लो, बरबरम है, एक गाए खड़ी कर लो, एक भैस का चहरा देख लो आप, तो ना हो तो डिप्रेशन हो जाएगा, भैस का चहरा देखते ही, मन में जो पै में आई कि हमारे पूरवज, पुर्खे, गाए के लिए कितने प्रेमी और कितना उसको बचाने के लिए लगे रहे, और आप जानते हैं, कि इस हिंदुस्तान की आजादी की लड़ाई गाए सो शुरू होई, जो 1857 में मंगल पांडे ने, गाए की चर्वी के कारतूस की बा नेता थे, वो ये कहते थे, मेरा शरीर काट दो, गाए को मत काटो, और एक जगे तो गांदी जी ने अंग्रेजों को कड़क भाशा में कहा, कि तुम भारत को गुलाम रखना चाहते हो, रखो, गाए काटना बंद कर दो, मैं आंदोलन वापस ले लोगा, वो कहते हैं, गाए बचा दो, आजा दी तो आई जाएगे, गांदी जी जैसे आदमी को इतना लगता था, और गाए के बारे में इतनी सारी अच्छी बातें कहते हुए, एक खराब बात कह दूँ, कि यही गाए सबसे ज़्यादा कट रही है, और आप जिस राज्य में रहते हैं, वहाँ सबसे ज़्यादा कट रही है, तमिल नाडू और केरल, एक साल में साड़े चार करोड गाए कट जाती है इस देश, इस तमिल नाडू में ऐसे ऐसे कतल खाने हैं, जहां एक दिन में 14,000 गाए कट जाती है, आप चाहें तो सब के नाम पते में दे सकता हूँ, इसी तमिल होगी है, वो कट रही है, इसको कटना बंद कराना ही पड़ेगा, अगर हिंदुस्तान को डीजल पेट्रोल के दुष्चक्र से निकालना है, मैं आपको एक कैलकुलेशन बताता हूँ, LPG गैस का सिलिंडर आप कितने में खरीदते हैं, 300 रुपए में, गाए गैस का सिलिंड उतना ही बड़ा, जो LPG का है, आप अगर गोबर गैस का खरीदो, तो सरसट रुपए में मिलेगा, 67, आप एक लीटर पेट्रोल में कितनी काड़ी चलाते हैं, एक लीटर पेट्रोल में, 20 किलो मीटर हैं, नहीं नहीं, 20 मान लो, अच्छी से अच्छी गाड़ी, एक लीटर और आप जब खर्चा निकालते हैं ना गाड़ी चलाने का पर किलो मीटर खर्चा, तो डीजल का खर्चा साइद साड़े चार के आसपास आता है, पेट्रोल का खर्चा छे साड़े चे रुपए आता है, गाए के गोबर से पर किलो मीटर गाड़ी चलाने का खर्चा एक दोलाकसी हजार करोड का हो चुका है सरकार इसी से सबसे ज़्यादा परिशान है ये पूरा खर्चा बच सकेगा और दोलाकसी हजार करोड में तो 34 करोड गाए आराम से पाल सकेगे तो गाए बचाने का काम करना है वो इसलिए कि बागबटी जी बोल कर गए है कि ये सबसे सुंदर वस्तू या चीज या प्राणी बनाया इस देश में बगवान में और मैं ऐसा मानता हूं कि थोड़ा इसको संशोधन कर सकते हैं प्राणी नहीं प्राण है ये देश का और हम ये कहते हैं ना जानवर जानवर नहीं जान है इस देश के भारत को अगर भारत की जान है तो ये गाय है भारत की प्राण है तो ये गाय है ये है तो हम है कई बार मैंने लोगों को ये कहते सुना हम गाय पालते हैं उनको हाद जोड़कर कहता हूँ कि आप गाय नहीं पालते गाय आपको पालती है यह एहंकार मत करिए अपने मन में कि हम गाय पालते है आपके मन में विनम्रता आनी चाहिए कि गाय हमें पालती है आप क्या पालेंगे जी वो तो भगवान की है आपकी हैसियत में उसको पालने वो तो भगवान की कोई क्रपा हो गई आपके उपर जो आपको दे दी उसने तो ये क्रपा आप सब पर हो तो इसके लिए कुछ प्रयास करें आप बुलेंगे जी क्या करें सबसे पहला प्रयास कि गाय का कतल रुके गाय का कतल रुकने में आप कहेंगे जी हम क्या कर सकते हैं आप बहुत बड़ा काम कर सकते हैं वो ये कि आप अपने जीवन में एक संकल्प ले लो कि जी दूद पिएंगे तो गाहे काई पिएंगे मुझे बाबुजी तीन-चार दिन से एक जानकरी दे रहे हैं एक राधाकृष्ण बजाज जी उनके हाँ आया करते थे राधाकृष्ण बजाज का नाम शायद आपने सुना हो बहुत बड़े गांधिवादी नेता रहे बिनोवा जी के साथ रहे और आज़ादी के आंदोलन से इस देश को समालने और समारने में लगे रहे उन्होंने संकल्फ ले रखा था जी दूद प्योंगदा तो गाय काई तो यह बाबुजी बताते हैं कि इनके घर आते थे तो गाय काई दूद पीते थे अब मैं सोचता हूं कि राधाकृष्ण बजाज जैसा संकल्फ सब ल नई मैं गाय पालने वालों की लाइन लग जाएगी, आप देखना क्योंकि मैं बार बार कह रहा हूँ आज का मारकेٹ कंजूमर मारकेट है बायर्ष मारकेट है आज की दुनिया में खरीदने वाले का मारकेट है बेचने वाले का कुछ नहीं है जो डिमांड खड़ी करे तो सप्लाई आती है तो आप सोच लो जी गाय काई दूद पिएंगे तो गाय के दूद की सप्लाई आएगी कैसे आएगी कुछ लोग गाय खरीदेंगे कुछ गाय पालन करेंगे कुछ गोशा लाएं खुलेंगी कुछ दूट डेरियां बनेंगी फिर आप बुलेंगे जी देशी गाय मिलेगी मिलेगी क्योंकि सत्र करोड़ भी है पूरी नहीं कट गई है सत्र करोड़ भी है तो मिल जाएगी और जितनी अच्छी गाय चाहिए उतनी अच्छी मिल जाएगी आप कहेंगे जी देशी गाय का दूट कम होता है जादा दूट की गाय भी है कम दूट की गाय भगवान ने इस देश में बड़ा बैलेंस बनाया ये बहुत दिन में मेरे समझ में आया कि जो गाय दूट कम देती है उसके बच्छडे मजबूत बैल होते है और जिसका दूद ज्यादा है उसके बच्छडे कुछ कमजोर बैल होते हैं तो कम दूद देने वाली गाए बच्छडों के लिए है ज्यादा दूद देने वाली गाए आपके लिए है गाए सबको ध्यान रखती है तो आप ज़्यादा दूद वाली भी गाए ले सकते हैं इस देश में ऐसी गाए हैं आप चलो तो मैं दिखाऊं जो 65 लीटर दूद देती है एक दिन 65 लीटर आपको चाहिए तो एक लाख रुपई की है महंगी नहीं है पांच लाख की गाड़ी खरीद लेते हैं आप दस लाख की गाड़ी खरीद लेते हैं एक लाख की गाए क्या महंगी है और वो गाए अगर आ गई तो आप देखके दंग रह जाएंगे क्योंकि मैंने वो हर्याणा में देखी है पंजाब में देखी हैं 60 लीटर दूद है, एक आदमी निकाल नहीं पाता, तीन लगते हैं निकालने हाँ, क्योंकि कितना निकालेगा और मैंने देखा हरियाना में जो लोग रखते हैं ना उनके घर में तीन लोग उसका दूद दूदे और इतनी सीधी, इतनी सीधी है वो, कि बच्चा भी चाहे तो उसका दूद दूदे बैठ जाए नहीं लात मारती, ना सींग मारती है दूद बहुत है खाना भी थोड़ा अच्छा है उसका क्योंकि दूद इतना अच्छा है तो खाना भी अच्छा होगा उसको एक चीज बहुत पसंद है जो आप खिलाएं तो गन्ना होता है ना गन्ना उसके उपर का हिस्सा ये खिलाते जाओ दूद उसका बढ़ता ही रहता कम नहीं होता पहली बार माँ बनेगी दूसरी बार दूद बढ़ता ही जाता गन्ना खिलाते रहो बस उसको सबसे आदा ऐसी भी गाय इस देश में हैं जो 55 लीटर दूद देती हैं और ऐसी भी गाय है जो एक लीटर दूद देती है वो आपके आसपास है लेकिन एक लीटर वाली भी तिरिसकार मत करो क्योंकि वो बच्छडे जो देगी वो बैल बनेंगे अच्छे तो बैल तो चाहिए हमें क्यों तिरिशकार की द्रश्टी से मत देखो, उसके बच्छडे मजबूत बैल हैं, जो दूद ज्यादा देती है, उसके बच्छडे कुछ कमजोर होते हैं, मैंने वो करके देखा, कम दूद वाली गाय का बच्छडा बैल बनता है न, तो तीन टन, माने तीन हजार किलो माल आराम से चालीस किलो मीटर तक बिना रुके लेके जाता है, और जो ज्यादा दूद देने वाली गाय है, उसका बच्छडा तीन टन माल लेके जाएगा, लेकिन तीन जगे रुकेगा, रेस्ट लेगा, फिर चलेगा, और जो कम दूद वाली गाय का बच्छडा है, वो स्पीड नी विशेशता है इस देश में भगवान ने सब कुछ सोस समझ के बना गए तो आप दूद पीना शुरू करो गाय का तो गाय की डिमांड बढ़े तो फिर यहां गोशाला खुले या पहले से चल रही गोशाला सुधार हो पिर आप बोलेंगे जी रखेंगे कहां चिन्नई के आसपास इतनी जमीने हैं बहुत सारे गाओं हैं बहुत सारी जमीने हैं आप कहीं भी ले सकते हैं और ये विदेशी कमपनियां आ आ के चिन्नई के आसपास जमीने खरीद रही हैं वो मेरे जैसे लोग आपको बताते रहेंगे और कोई भी गाय का वारिस हो सकता है दस-दस हजार रुपए कठा करो एक-एक गाय आपके नाम से वहां रहे गास्चारा खिलाने वाला और उसकी साथ सम्हाल करने वाले जितने लोग चाहिए कहीं न कहीं से मिल जाएंगे क्योंकि गाय पालन करने के लिए मन में जो भक्ती है ना वो बहुत लोगों में अभी भी बच्ची हुई है ऐसे बिहार में मैंने हजारों लोग देखे हैं जो गाय पालन के लिए कहीं भी जाने को तैयार है उत्तर प्रदेश में हैं तो वो आ जाएंगे आपकी गायों को समा लेंगे उनको पुनने चाहिए मोक्षु चाहिए आपको दूद चाहिए दोनों का मेल हो जाएगा तो पालने वाले भी मिल जाएंगे गाय भी मिल जाएगी बस आप तो संकल्प कर लो जी कि हम तो करेंगे अब आप मैंसे जो भी लोग दान वीर हैं जो दान देते हैं मैं कहता हूँ गाय के लिए निकालो थोड़ा थोड़ा और गाय के लिए थोड़ा थोड़ा निकाला तो पूरी व्यवस्ता बन जाएगी मैं तो आपको मेरे छोटे से गाओं की जानकरी दे रहा हूँ मैं बहुत छोटे गाओं में रहता हूँ सेवा ग्राम उसका नाम है गांदी जी का बसाया हूँ तो गांदी जी का असर अभी तक उस गाओं पर है गांदी जी गाओं को बहुत प्रेम करते थे तो उस गाओं के जितने भी किसाने वो गाए ही पालते हैं मैं जिस छोटे से गाओं में रहता हूँ उस गाओं के आसपास के 40 गाओं में 56 गाओं है हर दिन एक सवालाख लीटर दूद आता है और जिसको चाहिए वो चला जाता है फिर थोड़ा बच जाता है तो उस दूद से बिसकिट बनाते है गाओं के दूद का बिसकिट हमारे यहां का खाले है तो आप सारे बिसकिट भूल जाएंगे फिर वो बच जाता है तो फिर दही बना लेते है दही का मठा मठे से मक्षन बना लेते है मक्षन से घी भी मिल जाता तो घी भी मिलता है वहां पर गाय के दूद का मक्षन भी मिलता है मावा मिलता है मावा मने खोवा फिर उससे पेड़ा बना लेते हैं वगरा वगरा सब हो रहा है और जो किसान ये गाय पाल रहा है उनके पास जमीन नहीं है जादा आप ध्यान दो इस बात किसी के पास एक एकड़ दो एकड़ लेकिन सब लखपती है गाय की ताकत से जमीन जादा नहीं जितनी है वो गाय के घास चारे के लिए ही पूरती है लेकिन दूद और दूद की दूसरी चीज़ें जो वो दे रहे हैं कुछ किसानों को तो ये बात इ जो दूद हम दे देते हैं तो हमारे पास कुछ नहीं बचता जो घी देंगे तो मठा तो बचेगा कम से कम देखो किती इंटेलिजेंसी वो आदमी युनिवर्सिटी में नहीं गया एग्रो एकॉनोमिक्स उसने कभी नहीं पढ़ा वो कह रहा है कि जो दूद दे दिया तो म मेरे पास तो कुछ बचता नहीं है मैं मठा तो बचा सकता हूँ अगर घी दूँगा आपको मठा मैं पिऊँगा मेरे बच्चे पिएगे बचेगा तो गाय पिएगी घी आप ले जाओ तब मुझे समझ में आया कि हमारे देश में कहते थे ना दूद बेचा नहीं जाता ऐसा कहते ना पुराने लोग दूद बेचना पूत बेचने जैसा है बच्चे को नहीं बेच सकते तो दूद भी नहीं बेच सकते तो वो शायद कहावत इसलिए बनी होगी कि आप अगर दूद बेचते रहोगे तो कुछ बचेगा नहीं तो दूद बेचो मत दूद की बनाओ दही, दही का बनाओ मठा, मठे से निकालो, मक्षन, घी बेचो तो घी बेचो तो भाव भी अच्छा है 180 रुपए किलो तो हमारे यां मिलता है लेकिन वोई घी बंबई जाता है तो 500 रुपए किलो बिक जाता है बैंगलोर चला जाए तो 600 रुपए किलो भाव है जर्मनी चले जाए तो 4000 रुपए किलो तक भाव मिल जाता है वोई घी का 180 से लेके 4000 रुपए किलो तक का रेट है गाय के देशी घी का जर्मनी वहां अमेरिका वगरा वगरा उनको भी चाहिए मिलता नहीं क्योंकि उनके पास देशी गाय नहीं जरसी तो मेरा मानना है गाय का आप थोड़ा पालन उसका संरक्षन संवर्धन शुरू कर दो गोशाला बनाने का काम अगर यहां हो जाए तो का खर्चा उसका बीस हजार रोपय का है तो बीस हजार का खाना खाएगी दो लाग की इंकम है दूद के रूप में दही के रूप में घी के रूप में मक्षन के रूप में मूत्र के रूप में और गोबर के रूप में टोटल इंकम दो लाग की और जो बूड़ी हो गई द दूद देना बंद करें, तो भी साल की इंकम सवाला की है, तो भी, खर्चा बोई 20 हजार का है, तो इंपुट कम है, आउटपुट जादा है, इसलिए गाये का बिजनिस भी आप करें, दूद का, गाये से मतलब दूद का, दही का, मक्खन का, घी का, गोबर का, आप शुरू क कर दो, मैं आज बोल रहा हूँ, तीन साल बात सरकार बोलेगी इसी बात को, कि गोबर गैस प्लांट लगाओ जगे-जगे, सिलिंडर में गैस भरो और गाडियां चलाओ, डीजल हम ला नहीं सकते, पेट्रोल ला नहीं सकते, तो इसलिए ये गोमूत्र से शुरू हुई ये तीन तरीके से गायों को आप बचा सकते हैं और इनकी संख्या लगातार बढ़ा सकते हैं, यहाँ पर अपने निरंजन भाई है, ये और इनकी पत्नी गाये के सेवा में लगे हुए, आपको कभी गोमूत्र की जरूरत हो तो इंसे ले लेना, अब मैं पांच मिनट में ख कफ का रोग है, केटरेक्ट जिसको आप अंगरेजी में कहते हैं, ग्लूकोमा, ग्लूकोमा एक रोग है ना, काला पानी, काला रेटिनल डिटेच्मेंट एक रोग है, जिसका तो दुनिया में कुछ भी इलाजी नहीं है, रेटिनल डिटेच्मेंट का, ऑपरेशन भी नहीं बहुते आँखें लाल होना, आँखों से पानी निकलना, आँखों में जलन होना, तो छोटी-छोटी से लेकर सबसे खराब बीमारी, रेटिनल रिटेच्मेंट, ये सब गोमुत्र से ठीक होती है, क्यूर होती है, शब्द पे ध्यान देना, आप मेंसे किसी को चश्मा उतारना है अगर अपना तो जरूर डाले तीन महिने में आप लगातार डाल के देख लीजे नंबर बदल जाएगा और सवा डिड़ महिने में चश्मा उतर जाएगा ग्लुकोमा बिना ओपरेशन ठीक होता है चार सवा चार महीने में कैटरेक्ट अगर आपको डिसॉल्व करना है छे सवा छे महीने में ठीक हो जाता है रेटिनल डिटेश्मेंट को एक साल लगता है लेकिन लगाता है गोमूत्र डालते रही है एक एक बूंद बस इतना परियाबत है आँखों में बच्चों के कान बह रहे हैं कान आप जानते हैं छोटे छोटे बच्चों के कान में मवाद निकलता है बस दो या तीन दिन एक एक बूंद कान में गोमूत्र की डाल दीजे पूरा कान साफ हो जाएगा मवाद निकलना बन बच्चों की नाक बहुत बहती है बार बार सरदी होती है बार बार जुकाम होता है बागबटी जी कहते हैं कि नाक बह रही हो सरदी बहुत हो जुकाम बहुत हो तो गोमूतर तो नहीं कहा उन्होंने गोगरत कहा गोगरत मने गाय का घी एक एक बून नाक में डाल दो बच्चों के सर्दी जुकाम ऐसे गायग होगा जैसे गधे के सिर से सीन गाय का घी अच्छा आपको नीद नहीं आती अच्छी नीद लेनी है बढ़िया नीद लेनी है डीप स्लीप लेनी है रात को एक एक बून गाय का घी नाक में डालके सोजाओ बहुत गहरी नीद आएगे आपको खराटे बंद करने बहुत लोगों को खराटे आते हैं रात को सोते समय सोने वाला तो नहीं जानता पड़ोसी जानता है कि क्या तकलिफ होती है तो जिनको भी खराटे बहुत आते हैं उनके लिए बहुत अच्छी दवा में बता के जा रहा हूँ गाय का घी एक एक मून नाक में डाल लो तीन दिन बात चौते दिन से खर्राटे बिलकुल बंद हो जाए स्मूत एक दम आपकी नीद हो जाए तो गाय के घीका भी उप्योग है औशदी के रूप में गोंग उत्रका अब आता हूँ बाल जड़ते हैं बहुत सारी बहने शिकायत करती हैं बाल जड़ रहे तो गाय के दूद का दही बनाओ दही दही को तावे के बरतन में रख दो पांच-चे दिन रखा रहने दो फिर हरा हरा हो जाएगा फिर उस दही को बालों में लगाओ एक घंटे के बाद बाल धो दो शीका काई से शैम्पू से नहीं शीका काई से हफ़ते में चार बार कर सकते हैं और बाल तूटना एक ही हफ़ते में बंद हो जाते कई बेहनों ने तो मुझे बता राजी भाई हमने तो एक ही बार किया था उतने में भी बंद हो गए अच्छा बविश्य में बाल ना तूटें अच्छे रहें दुरुस्त रहें तन दुरुस्त रहें तो महिने में एक बार या नहीं तो महिने में दो बार गाय के मूत्र से बाल दोलो बहुत अच्छा कंडीशनर है नैचुरल और्गेनिक कंडीशनर है गाई का मूतर तो जैसे आप कंडीशनर यूज़ करते हैं उसकी जगे गोम मूतर यूज़ कैसे करें गाई के मूतर में थोड़ा पानी मिला देना और जैसे conditioner यूज़ करते हैं वैसे कर लें और आगे बढ़ता हूँ बच्चों की पसलियां बहुत तकलीफ की स्थिती में हो बच्चों की आप कई बार महसूस करते हैं ना उनको बलगम जमा हो गया कफ जमा हो गया तो ऐसे बच्चों को एक चमच गो मूतर पिला दो एक ही दिन के बाद वो सारा कफ उतर जाएगा आपको पीना है तो आप भी पीलो आदा कफ तक पी सकते हैं फिर उसके बाद मूतर पिंड के जितने भी रोग हैं मूतर पिंड के रोग आप सब समझते हैं किड्नी के फेलियर के और किड्नी के तकलिफ के ये सब में बहुत अच्छी दवा है गो मूतर उप्योग करो गाये का मूतर आदा कब किड्नी फेलियर के सब केसिस में आप उप्योग कर सकते हैं मूत्र के कोई भी रोग में उपयोग कर सकते हैं, जैसे पेशाब थोड़ा थोड़ा आता है, गो मूत्र पीना शुरू करो खुल के आएगा, पेशाब में जलन होती है, गो मूत्र पीना शुरू करो जलन बन, पेशाब कई बार लाल रंका आता है, गो मूत्र पीना शुरू क फिर आपके शरीर में बीसियों रोग हैं वात के कफ के पित्त के आप उसमें उप्योग कर सकते हैं पित्त के रोगों के बारे में बागबट जी की एक बात याद रखना कि गोमूत्र पित्त के रोगी जब भी लें तो वो घी का उप्योग जादा करें पित्त के रोगी पित् ठीक करने के लिए तो घी जादा खाएं बस इतना ही निवेदन है उनका बाकी बात और कफ वाले तो कुछ भी करें तो बाल में उपियोगी शरीर गोमूत्र की मालिश करो आप तो आपकी तवचा पर जितने भी सफेद सफेद धब्बे हैं ना सब चले जाएंगे आँकों के मालिश कर लो सब खतम हो जाएंगे तो ये गाय का मूत्र अद्बुत है अब इस गोमूत्र को ज्यादा आज के समय में लोगों ने उपियोग करने के लिए एक टेक्निक डवलप की है कि प्योर गोमूत्र मिले तो वैसे सबसे अच्छा होता है लेकिन क्या करते हैं आजकल क गोमूत्र को उबालते हैं तो उसकी वाश्प बनती है वाश्प को ठंडा करके अर्क बनता है अर्क अर्क तो आप समझते हैं तो गोमूत्र अर्क भी इस्तेमाल हो रहा है लेकिन मेरा कहना है कि प्योर मिले तो सबसे अच्छा नहीं मिले तो अर्क ले सकते हैं नहीं मिले लेकिन अर्क जादा नहीं लेना अर्क सुक्ष मात्रा में ही लेने के लिए बारद नियम दिया है वह चांव करी अब आपको जो अच्छा लगे ले सकते हैं ये निरंजन भाई भी बना रहे इनसे मिले सकते ये यहीं पर इनकी गोशाला चलाती है आप भी गोशाला बनाएं तो उसमें भी अर्क बन सकता है और अर्क बाजार में 500 उपई लीटर बिखता है बड़े-बड़े वैद्धे खरीदने को तयार है आप खाली गोमूत्र से अर्क ही बनाना शुरू कर दो एक गाए ढ़ाई से तीन लीटर मूत्र देती है और सो गाए अगर आपके पास है तो साल की इंकम एक करोड की आराम से हो जाएगी अर्क बेच के ही हो जाएगी अर्क के बाद जो बचता है जिसको हम कचरा समझते है उससे साबुन बनता है साबुन और इतना अदबुत है वो साबुन कि शरीर के त्वचा रोग खतम कर देता है अर्क निकालने के बाद जो बचता उससे शैंपू भी बनता है साबुन भी बनता है वाशिंग पाउडर भी बनता है आपका फर्ष साफ करने के लिए वो जो आप फिनाईल वगरा इस्तेमाल करते है ये गोमूतर अरका भी बनता है गाय के गोबर से टाइल्स बनना शुरू हो गए इस देश में टाइल्स हमस्ते हैं जो छत में लगाते हैं और वो लगा दो तो टेंपरेचर पांच डिगरी कम कर देता है टेंपरेचर पांच डिगरी कम कर देता है तो ऐसी अदबुत गाये भगवान ने हमको दी प्रकरती ने दी इसका संरक्षन संवर्धन हम करें मूतर का उपयोग करें गोबर का उपयोग करें घी का उपयोग करें दूद का उपयोग करें और हर चीज़ उपयोग करेंगी तो मांग बढ़ेगी, मांग बढ़ेगी तो गाए आएगी, आप भी गाए रख सकते हैं, भारत में बहुत लोगों ने गाए रखी हैं, और कई लोग तो ये सुन सुन कर कार बेचके गाए ले आए, स्कूटर बेचक गाहे ले आए, मोटर साइकल बेच के, क्योंकि वो कहते हैं, राजी वह आप ही बोलते हो, दस साल के बाद मिलेगा के नहीं, डीजल, पेटरोल, बारोसा नहीं, फिर ये कार करेगी क्या, बेल गाड़ी में लगा के ले जाना पड़ेगा, तो पहले ही गाहे ले आओ, तो गोवर गैस तो मिल जाएगी, गैस मिल जाएगी, तो डीजल ना मिले, तो भी कार चल जाएगी, पेटरोल ना मिले, तो भी कार, तो ये सब मैंने आज आपको कहा, बागवट्ट चिकित्सा का एक पूरा चैप्टर इस पर है, गोमूत्र पर मैंने उसके कुछ सूत्र आपको बताए, आप आज से ही इनका पालन करें अपने जीवन में, और सुखी रहें, निरोगी बनाएगी, ये जितनी भी बात हैं मैंने कहीं हैं, ये किताबों में हैं, गोमूत्र चिकित्सा पर विशेश किताब हमने बनाई है, उसमें बागवट्ट के 64 सूत्र है, सब तो नहीं लिए, 64 सूत्र है, वो आप चाहें तो ले जा सकते हैं, और वो पुस्तक पर मेरा कॉपी राइट नहीं है, सब को कॉपी करने का राइट है, आप क्या करें, उस पुस्तक को अपने नाम से छपा लें, हमारा नाम निकाल के अपना लिख लें, तो मैं कभी मुकद्मा करने नहीं आऊंगा, क्योंकि मैं मानता हूँ ये बात जल्दी से जल्दी, जादा से जादा लोगों तक पहुँचे, तो हमारा लक्ष है गाएवचे, और बागवट चेकित सामय गोवमूत्र का उपयोग होने लगे, मेरा लक्ष तो वो है, पुस्तक जादा लोगों तक जाएगी, तो तब ही ये हो पाएगा, और मैं अकेला कितनी छाप छाप के बांटूँगा, मेरी एक लिमिट है, लेकिन सब अगर ये ही करने लग जाएगी, तो लिमिट तूटेगी, ज्यादा लोगों तक पहुँचेगा, इस पे सीडी भी बनाई है, पुस्तक भी है, आप चाहें तो ले ले, अभी प्रश्न आपके, आज समय थोड़ा जादा ले लिया, मैंने माफ करियेगा, जी प्रश्न, एक सवाल ये है, आपने कहा कि, गोमूत्र में सबसे ज़्यादा कर्क्यूमिन है, लेकिन हल्दी में भी कर्क्यूमिन है, हाँ, वो कल बात करने वाला, हल्दी की बात कल आएगी, हल्दी में भी बहुत कर्क्यूमिन है, और एंटी कैंसरस सारी प्रॉपर्टी हल्दी में है, और दूसरी बात यह है, जैसे त्रिफला चूर्न है, मेथी है, गोमूत्र है, तो ये क्या-क्या चीज़ सुबह में लोग लें, क्या-क्या पीएं, अच्छा देखिए, ये सवाल बहुत अच्छा है, ये सवाल प्रदीब भाई का बहुत अच्छा है, कि इतनी सारी चीज़ें अब आपके सामने हैं, सबेरे क्या-क्या लें, तो मैं आपको एक छोटी निवेदन ये विंती के रूप में करना चाहता हूँ, कि तीस तारीक को सुबह मैं एक सेशन करना चाहता हूँ आपके साथ, इसी भवन में, वो ये ही प्रश्न का उत्तर देने के लिए, क्योंकि ग्यान जब बहुत ज़्यादा हो जाता है ना, तब हमारे सामने सेलेक्शन की समस्या आती है, कि हम क्या-क्या करें, अब सबेरे लेने के लिए इतनी चीज़ हो गई हैं, तो आप दो दिन इंतजार कर लें, तीस तारीक का सेशन में इसी के लिए करने वाला हूँ, कि जितना आपके पास ग्यान आ गया, अब इसमें से सलेक्टिव कैसे हो, कौन-कौन सी एक, दो, तीन चीज़े करें, जो आपके लिए परियाप्त हो, वो मैं आपकी प्रकरती स्वभाव और चिकित्सा रोग के इसाब से बताऊंगा, जैसे वात वाले हैं, वो क्या-क्या कर ले, पित वाले हैं, वो क्या-क्या कर ले, कफ वाले हैं, वो क्या-क्या कर ले, और ये जो सारा बोला है, इसका समब भी 30 तारीक को सुबह 7 बजे से 9 बजे के इसी सेशन में मैं करूँगा गाई के बारे में आपने बहुत कुछ बताया अच्छा है गाई का पंचमर्त जो होता है वो इतना सुध होता है जिसकी कोई हद ने मैंने इसका सद्यूप्योग किया है पंचों चीजों को जिसको मिला कर के आप लेओ तो जिन्द की भर की जेसी जेसी बीमारी हो वो आपकी दूर हो जाती है उसके बारे में आप बताते है गाई का दूद गाई का घी गाई का मूत्र थोड़ा गाई के गोबर का रस और ये सब मिला कर थोड़ा गुड़ ये है पंचामरत इसमें गुड़ की जगे शहद भी मिला सकते हैं क्योंकि दूद में वैसे शहद नहीं मिलाते लेकिन गाई के मूत्र के साथ चलता है घी मे शहद नहीं मिलाते लेकिन गाय के मूत्र के साथ चाब तो पंचामरत बनाने की विधी उस तक में है आप ले लो ये पंचामरत का इनका जो रिजल्ट है वो पूरे देश में वैसा ही रिजल्ट है बात पित कफ तीनों पर एक साथ काम करता है बहुत गहराई से असर करता Abnormality in hormones उसका कुछ cure है हाँ बिलकुल है आप इसके लिए मुझे व्यक्तिकत रूप से मिलेंगे मैं आपको लिख के देता हूं जरूर जरूर देखिए मेरे पास एक लिखित चिठी आईए बहुत खुशी की बात है चिन्नई में गोशाला है तो बहुत अच्छी बात है बस द कारेंटी दो कि एक भी गाय घाटे का सौधा नहीं है दूद दे या ना दे सेक्रेटरी हैं बहुत अच्छा है जी आप बोलेंगे हैं इनको माइक दे दीजे जरा चेनई में पिंजरापोल है जहां करीब 2700 गाय है यह सब उड़ी गाय है जो दूद नहीं दे रही है और हम इनका पालन करें दे कि management बराबर नहीं है यह बात नहीं है वो ही लोग बोलेंगे या तो उनको दूद नहीं मिल रहा है अगर वहां आके आप personally आके देखे तो आपको मालू पढ़ेगा कि manage कैसे किया जाता है कहना बहुत easy है लेकिन करना बहुत मुश्किल है इसे आप से व सुबेह खाना तो वेट नहीं बढ़ेगा रात को खाओ तो वेट बढ़ेगा पराठा रात को नहीं खाना सुबेह आप ठोड़ा या तो चुब इनर चूना खालो और आप जो बोला है थोड़े दिन या तो गों मूत्र पीलो allergy सब तरह की ठीपा चूना खाने के लिए एक ग्राम चूना दही में मिलाके या मठे में मिलाके चाच में नहीं तो पानी में मिला नहीं दिन में सुबह गुस्सा नहीं आए गाय का गी नाक में डालो गुस्सा नहीं आए मेनत करते हैं आठ घंटे हैं और अगर मेनत नहीं करतें सिर्फ बैठने का काम है तो 6.5 गंटे 6 से 3.5 गंटunda गोबर गैस गाय की गोशाला जो होती है न जहाँ गोबर है वहीं पर ये गोबर गैस बनती है और वहीं से सिलिंडर में भरके हम सबको दे सकते वो मूत्र वैसे ताजा हो 48 मिनिट में फी लेना चाहिए बोतल में भरके 4-5 दिन तक रख सकते काच की बोतल बीपी के लिए सबसे अच्छा मेति दालो रात को पानी में डालके झाल झाल